तो hi guys, welcome to IFAS। स्वागत है आप सबका IFAS में। आज के इस important concept of the day के वीडियो में हम बात करेंगे regarding oxides of phosphorus, which is very important, क्योंकि अगेन अगर आप देखेंगे जो रिसेंटली आपको जून 2023 के एग्जामिनेशन में इससे आपको क्वेश्चन पूछा गया है ना, तो आपको पता है कि ये कितना इंपॉर्टेंट है और इसके स्ट्रक्चर्स खासकर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं इसी के बारे में। सबसे पहले अगर मैं ऑक्साइड्स के बारे में बात करता हूं तो कैसे प्रिपेयर करेंगे हम ऑक्साइड्स को? यस, जो आपके ऑक्साइड्स हैं वो क्या हो सकते हैं, दो प्रकार के हो सकते हैं, है ना? एक होता है आपका नॉर्मल ऑक्साइड्स, ठीक है, and the other one is called as mixed oxide. अब ऐसे नाम क्यों रखा है आपको थोड़ा सा अंदाजा लगेगा जब मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि नॉर्मल ऑक्साइड्स की अगर मैं बात करता हूं, इसके एग्जाम्पल देखिए आपको क्या मिलते हैं। यस, आपको मिलते हैं P4O6 as well as P4O10, है ना। अब ये दो स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स में अगर आप देखेंगे, आप फॉस्फोरस की ऑक्साइड्स, अ, जो है, ठीक है, इनमें अगर आप अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट्स को फाइंड करते हैं तो आपको क्या मिलता है, सिर्फ एक प्रकार का क्या मिलता है, ऑक्सीडेशन स्टेट मिलता है, है ना, ओनली वन टाइप, ठीक है, only one type of oxidation state, ठीक है। और इसको अगर मैं हाइड्रोलाइज करता हूं तो आपको एक ही प्रकार का क्या मिलता है, ऑक्सो एसिड मिलता है, only one type of oxo acid, ठीक है, यस। बट यदि मैं मिक्स्ड की बात करता हूं, मिक्स्ड ऑक्साइड्स में अगर आप देखेंगे आपको मिलते हैं कैसे एग्जाम्पल, जैसे कि आपको मिलते हैं जी सर अपने पी फोर ओ सेवन, है ना, पी फोर ओ एट हो गया और पी फोर ओ नाइन हो गया, ठीक है, ये है मिक्स्ड ऑक्साइड्स के एग्जाम्पल। अब इनको अगर आप देखेंगे यहाँ पर क्या होता है जी सर, आपको plus three as well as plus five का ऑक्सीडेशन स्टेट मिलेगा आपको अपने फॉस्फोरस का। और जब आप इनको हाइड्रोलाइज करते हो तो आपको क्या मिलता है, मिक्सचर मिलता है अपने ऑक्सो एसिड्स का, ठीक है, मिक्सचर ऑफ ऑक्सो एसिड्स, ठीक है। बट देखिए यहाँ पर जनरली अगर आप देखेंगे इस फॉस्फोरस की जो ऑक्सीडेशन स्टेट आनी है वो कितनी आनी है, प्लस थ्री आनी है। और पी फोर ओ टेन में आपके जो फॉस्फोरस है उसकी आती है only one kind of oxidation state, that is plus five oxidation state. तो इस प्रकार से आपको क्या मिलते हैं, दो अलग प्रकार के ऑक्साइड्स मिलते हैं फॉस्फोरस के, normal as well as mixed oxides, ठीक है, ओके। चलिए बहुत अच्छी बात है, एक एग्जाम्पल लेता हूं, ठीक है, नॉर्मल ऑक्साइड्स का अगर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं जी सर, मैं ले सकता हूं पी फोर ओ सिक्स, ठीक है। अब इसको अगर मैं हाइड्रोलाइज कर रहा हूं तो यहां पर क्या बनेगा, यस, यहां पर बनता है एक ही प्रकार का oxo acid, that is H three P O three. क्यों? क्योंकि यहां पर आपके इस फॉस्फोरस पे क्या है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो आपका जो ऑक्साइड, अ, कन्वर्ट होगा ऑक्सो एसिड में, उसमें भी फॉस्फोरस क्या रहेगा, सेम ऑक्सीडेशन स्टेट को कैरी करता है। सिमिलरली आप क्या ले सकते हो यहाँ पर, पी फोर ओ टेन ले सकते हो, ठीक है। पी फोर ओ टेन को भी आप हाइड्रोलाइज कर दीजिए, आपको क्या मिलता है, एक ही प्रकार का एस थ्री पी ओ फोर के ही आपको सारे मॉलिक्यूल्स मिलते हैं, ठीक है। कितने फॉस्फोरस हैं, चार, तो आपको चार एस थ्री पी ओ के फोर मिलेंगे जी सर। और यहाँ पर कितने हैं, चार, तो आपको यहाँ पर चारों एस थ्री पी ओ थ्री ही मिलते हैं, ठीक है। इस केस में क्या है, फॉस्फोरस है प्लस फाइव में, तो यहाँ पर प्लस फाइव का एसिड ही बनता है, ठीक है। बट जनरली अगर मैं मिक्स्ड ऑक्साइड्स की बात करता हूँ तो यहाँ पर मैं लेना चाहता हूँ एग्जाम्पल आपके पी फोर ओ सेवन का, ठीक है। अब यहाँ पर दो ऑक्सीडेशन स्टेट अवेलेबल है, है ना, प्लस फाइव है और प्लस थ्री है, है ना। अब ये कितने प्लस फाइव में है, कितने प्लस थ्री में है, इसके बारे में हम थोड़ी देर के बाद में जानेंगे। बट फिलहाल हमारा फोकस किस पे रहेगा, यस, कितने प्रकार के यहाँ पर ऑक्सो एसिड बनेंगे, ठीक है। देखिए इसको मैं हाइड्रोलाइज कर देता हूं आपके इस ऑक्साइड को, तो आपको क्या मिलेगा, यस, आपको मिलते हैं एस थ्री पी ओ थ्री, जहां पर ये फॉस्फोरस रहता है प्लस थ्री में, और साथ ही साथ आपको मिलता है एस थ्री पी ओ फोर, जहां पर इस ऑक्सो एसिड में आपके फॉस्फोरस पे क्या होती है, प्लस फाइव की ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। तो कुल मिलाकर आपको दो प्रकार के ऑक्सो एसिड मिलते हैं इस प्रकार से, ठीक है। इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, मिक्स्ड ऑक्साइड कहते हैं, और इनको हम क्या कहते हैं, नॉर्मल, क्योंकि ये एक प्रकार का और ये रिस्पेक्टिवली दो प्रकार के ऑक्सो एसिड आपको देकर ही मानेंगे, ठीक है। चलिए इतनी बात आई होप समझ में आ चुकी होगी। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब इन ऑक्साइड्स के स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट बात स्ट्रक्चर ही रहने वाली है, है ना। अभी तक जितने बार भी क्वेश्चन पूछा गया आपके पी फोर ओ टेन ले लीजिए या फिर पी फोर ओ सिक्स, जो भी फॉस्फोरस का ऑक्साइड उठा लीजिए, उस पर स्ट्रक्चर से रिलेटेड ही क्वेश्चन बना है, ठीक है। ओके, चलिए Oxides of Phosphorous में सबसे पहले मैं देखता हूं पी फोर ओ सिक्स, ठीक है। पी फोर ओ सिक्स या फिर आप सारे ले लीजिए जी सर, पी फोर ओ सिक्स है, पी फोर ओ सेवन है, पी फोर ओ सेवन ओ एट है, पी फोर ओ नाइन है और पी फोर ओ टेन है। इन सारे ऑक्सो एसिड, अ, ऑक्साइड्स का जो स्ट्रक्चर है वो कैसे रहता है जी सर, एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, एडमेंटेन लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। कैसा होता है adamantane like structure, how does a adamantane like structure look, ठीक है। बेसिकली ये तीन रिंग का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। मैं कुछ इस प्रकार से आपके स्ट्रक्चर को दिखा सकता हूं, ठीक है। ये आ गया आपका पहला हेक्सागोन, ठीक है, ये आ गया आपका दूसरा हेक्सागोन और ये आ गया आपका तीसरा हेक्सागोन, है ना। इसमें कितने रिंग्स हैं जी सर, तीन रिंग्स हैं। अब इसको कैसे पता चलेगा कि ये कितने रिंग्स कैरी कर रहा है या फिर नहीं, ठीक है। एक एक बॉन्ड को ब्रेक करते जाओ, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं इस बॉन्ड को ब्रेक करता हूं तो एक रिंग खुल जाएगी, ठीक है। इस बॉ-, अ, इस बॉन्ड को ब्रेक करता हूं तो दूसरी रिंग खुल जाएगी, और इस बॉन्ड को ब्रेक करता हूं तो तीसरी रिंग भी खुल जाएगी, ठीक है। जितने आपने बॉन्ड ब्रेक किए, जितने रिंग खुल गए, दैट इज इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पर तीन बॉन्ड ब्रेक किए तो तीनों रिंग, रिंग खुल गए, तो इसका मतलब इस स्ट्रक्चर में कितने रिंग्स हैं, तीन रिंग्स पॉसिबल हैं, ठीक है, थ्री रिंग्स।
ठीक है, three rings are possible for this structure. ठीक है, अब सबसे पहले देखिए पी फोर ओ सिक्स है, P four O seven, P four O eight, P four O nine, P four O ten है। इनमें एक स्ट्रक्चर देख लो, इसके आगे के जो स्ट्रक्चर है आपके लिए बहुत ही जी सर इजी लगने लगेगा, आपको बहुत ही आसान होने लगेंगे आपको ये सारे स्ट्रक्चर्स। जैसे कि मैं बात कर सकता हूं पी फोर ओ सिक्स की, ठीक है, पी फोर ओ सिक्स का स्ट्रक्चर कैसे आएगा, यस देखिए यहां पर मैं दिखाता हूं पी फोर ओ सिक्स का स्ट्रक्चर। चलिए यहां पर ले लेता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, ऐसे दिखता है, एक हेक्सागोन आ गया, यस, दूसरा आ गया और ये आ गया तीसरा। अब इस स्ट्रक्चर में अगर आप ध्यान से देखोगे, है ना, इसको मैं समझाने के लिए क्या करता हूं जी सर, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट को ले लेता हूं, सारे इंडिया को जोड़ देते हैं, चलिए, है ना। ओके, तो देखिए मैं रेड कलर से हाईलाइट करता हूं फॉस्फोरस। मैंने क्या किया, यस मेरे पास चार फॉस्फोरस है, उनको मैंने नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट भेज दिया। किसकी खोज में, ऑक्सीजन की खोज में। ठीक है, एक नॉर्थ में चला गया, एक साउथ में चला गया जी सर, एक चला गया ईस्ट में और एक चला गया वेस्ट में। ठीक है, बट इनके हाथों कुछ नहीं लगा, इनके हाथों बस नाकामयाबी लगी, क्योंकि जो ऑक्सीजन थे वो क्या थे, यस नॉर्थ ईस्ट में, साउथ ईस्ट में, साउथ वेस्ट में और नॉर्थ वेस्ट में, इस तरीके से थे आपके ऑक्सीजन, है ना। ये बन गया आपका स्ट्रक्चर। ठीक है, this is P four O six. ठीक है, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, पहले मैं वही बता देता हूं आपको। यहां पर पूछा गया था कि फॉस्फोरस ऑक्सीजन फॉस्फोरस बॉन्ड कितने हैं, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन था। ठीक है, ओके, चलिए, तो इस प्रकार से आपका थोड़ा सा क्वेश्चन मॉडिफाई हुआ था। ठीक है, हो सकता है कि आपको अलग अलग प्रकार से और दूसरे क्वेश्चन भी पूछ ले। क्या पॉसिबिलिटी बनती है जी सर? यस, आपको पूछ सकता है क्या, आपको पूछ सकता है कि पीओपी बॉन्ड कितने हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है। आपको और क्या पूछ सकता है, यस, आपको पूछ सकता है कि यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ रिंग्स कितने हैं। ठीक है, ये होगा आपका दूसरा क्वेश्चन। आपको और क्या पूछ सकता है, यस, फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या रहेगी, फॉस्फोरस ऑक्सीडेशन स्टेट क्या रहती है, ये आपको पूछ सकता है। ठीक है, और फोर्थ पॉइंट, फॉस्फोरस की हाइब्रिडाइजेशन आपको पूछ सकता है, है ना, ज्योमेट्री आपको पूछ सकता है, एज वेल एज शेप, ये सारी चीजें आपको पूछ सकता है इस मॉलिक्यूल में। ठीक है, सारा खेल स्ट्रक्चर का है। स्ट्रक्चर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आपके लिए जी सर ये कुछ नहीं है। ठीक है, आप बड़े आराम से इसको सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, और साथ ही साथ आपको और भी अलग-अलग प्रकार के क्वेश्चन पूछ सकता है। जैसे आपको पूछ सकता है कि यहाँ पर P one N M R, P thirty one N M R signal कितने मिलते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन बन सकता है।
ठीक है, और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दैट इज रिगार्डिंग हाइड्रोलाइसिस। ठीक है, मान लीजिए मैं लेता हूं यहां पर पी फोर ओ सिक्स और इसकी मैं हाइड्रोलाइसिस करना चाहता हूं। ठीक है, तो आपको पूछ सकता है कि यहाँ पर प्रोडक्ट क्या बनता है, और यहाँ पर आपको पूछ सकता है कितने एच टू ओ के मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड रहेंगे इस कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस के लिए। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा गाइस। ठीक है, चलिए वन बाय वन करके इन क्वेश्चंस को देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मैं देखूंगा कि कितने पीओपी बॉन्ड है। ठीक है, देखिए एक पीओपी बॉन्ड, दो पीओपी बॉन्ड, तीन पीओपी बॉन्ड, चार, पांच और छह, six POP bonds are present in this molecule. ठीक है, कितने रिंग्स है? एडमेंटेन रिंग है, तो हर इसमें क्या रहेगा जी सर, तीन रिंग्स पॉसिबल है। ठीक है, थ्री रिंग्स आर पॉसिबल। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, फास्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होने वाली है? Yes, what is the oxidation state of phosphorus? That is plus three, obvious सी बात है। ठीक है, all the phosphorus are in plus three oxidation state. ठीक है, बिल्कुल भी भूलना मत। हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगी इसकी? This is going to be in S P three hybridization, है ना। तीन सिग्मा है और एक लोन पेयर भी तो है। ठीक है, लोन पेयर है। इस तरीके से ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में आ गया। ज्योमेट्री क्या रहेगी? टेट्राहेड्रल। और शेप क्या रहेगा जी सर? पिरामिडल शेप देखने को मिलता है आपके मॉलिक्यूल में, पिरामिडल शेप। ठीक है, और एनएमआर सिग्नल कितने मिलते हैं? सारे जो आपके पीओपी बॉन्ड्स हैं वो इक्विवेलेंट है, तो इस हिसाब से हर फास्फोरस की क्या आएगी जी सर? सेम एनवायरनमेंट। तो इसलिए आपको क्या मिलेगा? सिर्फ एक एनएमआर सिग्नल मिलता है फास्फोरस के लिए। ठीक है, चलिए अब इंपॉर्टेंट सवाल है ना, पी फोर ओ सिक्स को हाइड्रोलाइज करने में कितने एच टू ओ के मॉलिक्यूल लगेंगे? ठीक है, ऐसा सवाल आपको पूछ सकता है। ठीक है, तो देखिए मैं लेता हूं यहां पर एक पीओपी बॉन्ड, पीओपी बॉन्ड। ठीक है, अगर मैं मान लीजिए इसको हाइड्रोलाइज करता हूं, है ना, यहां पर क्या होगा, एच ओ एच ऐड हो जाएगा, है ना, और ये बॉन्ड को तोड़ देगा। तो इससे आपको क्या मिलता है? यस, इससे आपको मिलता है आ, दो पी ओ एच बॉन्ड्स। ठीक है, टू पी ओ एच बॉन्ड मिलते हैं। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे आपके एक पीओपी बॉन्ड को तोड़ने में कितने एच टू ओ के मॉलिक्यूल लगे? यस, वन पीओपी मॉलिक्यूल के लिए आपको लगे एक एच टू ओ के मॉलिक्यूल। यदि आपके मॉलिक्यूल में छह पीओपी बॉन्ड प्रेजेंट हैं तो आपको कितने एच टू ओ के मॉलिक्यूल लगेंगे जी सर? यस, पांचवी छठी का जो क्वेश्चन बनता है वो है। ठीक है, ओके, तो देखिए है ना, छह एच टू ओ के मॉलिक्यूल लगे। तो इस तरीके से कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस के लिए आपको लगते हैं सिक्स एच टू ओ के मॉलिक्यूल, और यहाँ पर क्या बनेगा आपका मॉलिक्यूल, यस आपको मिलता है जी sir P O H O H and O H, ये बन गया अपना मॉलिक्यूल, ठीक है। This is going to be the molecule, ठीक है। फॉस्फोरस यहाँ पर रहेगा प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में। अब ये क्या है जी सर, एक माइनर टॉटोमर है, ठीक है। This is called as minor tautomer, क्योंकि ये क्या करेगा, आगे जाके कन्वर्ट करेगा खुद को। क्या, जैसे कि देखिए ये बॉन्ड को मैं ऐसे दिखाता हूँ, फॉस्फोरस और ऑक्सीजन की जो एफिनिटी होती है दैट इज वेरी ग्रेट, तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, यस ये बॉन्ड यहाँ पर शिफ्ट करेगा, बट आपका फॉस्फोरस बड़ा दयालु है, ये इसको जाने नहीं देता है, ठीक है। तो आपका ये जो स्ट्रक्चर है वो कैसे दिखता है, ऐसे दिखता है गाइस। यस, इसको हम क्या कहते हैं जी sir, yes this is called as H three P O three orthophosphorous acid. And this is the major tautomer of orthophosphorous acid, major tautomer, ठीक है। ये क्या है, ऑर्थोफॉस्फोरस एसिड है, ठीक है। Yes, this is the structure of your molecule. अब ऐसे ही अगर मैं और एक्सटेंड करूं इसको, है ना, अब यहां पर मैं ले सकता हूं पी फोर, मैं ले, चलिए जो स्ट्रक्चर है उसको ड्रॉ कर लेता हूं पहले तो, है ना। इस तरीके से आ गया जी सर आपका स्ट्रक्चर, है ना, पी फोर ओ सिक्स के लिए, है ना। यहाँ पर क्या रहेगा, एक नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट सबके लिए रखा है हमने फॉस्फोरस, ठीक है। और जो ऑक्सीजन है वो भी सबके लिए है जी सर, ठीक है। ये है अपना स्ट्रक्चर किसका, this is the structure of my molecule of P four O six. अब इसी में आप P four O seven, P four O eight, P four O nine, P four O ten सभी बना सकते हो। कैसे, देखिए ध्यान से देखिए, बस स्ट्रक्चर अगर आपको अच्छे से आ गया तो आपके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी, क्योंकि स्ट्रक्चर रिलेटेड ही आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा P four O N times, है ना। यानी कोई भी ऑक्साइड ले लीजिए फॉस्फोरस का, पी फोर ओ सिक्स से लेकर P four O ten, question पूछेगा स्ट्रक्चर से, है ना। अब देखिए अगर मैं इसको यहाँ पर क्या करता हूँ, अगर मैं इस मॉलिक्यूल में क्या करता हूँ जी सर, इस मॉलिक्यूल में एक ऑक्सीजन को ऐसे लगा देता हूं तो ये क्या बन गया, यस ये बन गया पी फोर ओ सेवन, ठीक है। अगर मैं ऐसे एक ऑक्सीजन लगा देता हूं यहां पर तो ये बन गया क्या, पी फोर ओ एट बन गया, ठीक है। थर्ड पी फोर ओ नाइन बनाते हैं, चलिए पी फोर ओ नाइन के लिए एक और ऑक्सीजन यहाँ पर लगा दिया और पी फोर ओ टेन के लिए मैंने एक और ऑक्सीजन यहाँ पर लगा दिया, है ना। तो पी फोर ओ सिक्स से मैंने क्या किया जी सर, पी फोर ओ सिक्स से ही सारे स्ट्रक्चर बन गए। और चाहो तो आप इसको कैसे दिखा सकते हो, इसको आप दिखा सकते हो पी फोर ओ सिक्स और एडिशनल ऑक्सीजन ऐसे आएगा। इसमें जो पी फोर ओ सिक्स है और दो ऑक्सीजन को मैं दिखा सकता हूं ऐसे, है ना, P four O six O three times और P four O six O four times. These are the molecules, ठीक है, these are my molecules and this is going to be the correct relation between them. Okay, I hope ये बात क्लियर हो गई होगी। और इसके लिए भी आप सारी चीज़ें खुद से ट्राई कर सकते हो, है ना, कि कैसे यहाँ पर अलग-अलग नंबर ऑफ पीओपी बॉन्ड्स हैं, कितने आपके फॉस्फोरस ऑक्सीजन डबल बॉन्ड है, है ना। हर मॉलिक्यूल के लिए आप खुद से ट्राई कर सकते हो, है ना। आपके फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट बता सकते हो आप, एनएमआर सिग्नल, हाइड्रोलाइसिस प्रोडक्ट, है ना। तो keep trying, okay. I hope यहाँ तक की सारी बातें क्लियर हैं। मिलते हैं अगले कॉन्सेप्ट में। Until then take care everyone, bye bye and thank you. और मान के चलो कि जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व किए हैं पी फोर ओ सिक्स के लिए, वही क्वेश्चन आप इन सभी मॉलिक्यूल्स के लिए as a homework, as a part of your practice try कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी अगर डाउट है, कोई भी अगर क्वेश्चन है, ये आप मुझे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। होपफुली आपको कॉन्सेप्ट पसंद आया एंड, uh, होपफुली इससे आपको थोड़ी सी, uh, बेनिफिट मिलेगी। ओके, चलिए फिर मिलते हैं। Until then take care, happy learning, bye bye.